दोस्तों आप अपना email Id kaise bana सकते हो, आपको करना है आपको अपने गूगल को ओपन। इसके बाद दोस्तों जैसे मैं अपने राइट साइड कॉर्नर में टीपी पर क्लिक करता हूं, इस तरह से आपको क्लिक करना है। फिर आपको क्या करना है, आपको यहां पर एक तीर जैसा निशान ऊपर की साइड शो होगा तो इस पर आपको क्लिक करना है। जहां पर मेरा Gmail account है तो मैं इस पर क्लिक करता हूं तो काफ़ी सारे मेरे अकाउंट यहां पर आ चुके हैं। इसके बाद यहां पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड अदर अकाउंट, तो इस पर आपको क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपको क्या करना है, आपका फ़ोन थोड़ा सा टाइम लेगा। मेरा यहाँ पर फिंगर मांग रहा है तो मैंने फिंगर दे दिया। इसके बाद दोस्तों अगर आपने कोई लॉक लगाया है तो आप उस लॉक को वहाँ पर दे सकते हो, उसका जो भी आपने पासवर्ड बनाया है तो पासवर्ड देकर आप इस तरह से इस पेज पर आ जाओगे। तो फिर आपको क्या करना है, क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। फिर दोस्तों यहाँ पर आएगा फॉर my self, तो इस पर आपको क्लिक करना है। फिर दोस्तों यहाँ पर मांगेगा आपके Gmail account का फर्स्ट नेम और नीचे लास्ट नेम। तो चलिए मैं अपना फर्स्ट नेम दे देता हूँ। तो फर्स्ट नेम देते हैं। तो दोस्तों मैंने इस तरह से अपना फर्स्ट नेम दे दिया। फिर मैं देता हूँ लास्ट नेम। तो दोस्तों आपको भी इसी तरह से यहाँ पर लास्ट नेम और फर्स्ट नेम देना है। तो फिर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ नीचे नेक्स्ट का बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पर मांगेगा आप डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर मांग रहा है तो आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर देनी है। जैसे कि मैं दे देता हूँ एग्जांपल के तौर पर, आप देख लिए, क्योंकि मैं एग्जांपल के तौर पर ही आपको यह अकाउंट क्रिएट करके दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों इसके बाद यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, फिर मैं यहाँ पर जनवरी सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों डे पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको <clears throat> यहाँ पर डेट आपको डालनी है, जो भी आपकी डेट हो तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर देनी है। चलिए मैं दे देता हूँ यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर। तो यहाँ पर हम डेट दे देते हैं। इसके बाद यहाँ पर आएगा ईयर, सन यहाँ पर आपको दे देना है। चलिए मैं यहाँ पर सन भी दे देता हूँ। चलिए मैं 2000 एग्जांपल के तौर पर दे देता हूँ। इसके बाद नीचे जेंडर आएगा, तो जेंडर अगर आप मेल हैं यानी कि आप जेंट्स हैं तो आपको मेल सेलेक्ट करना है, अगर लेडीज है तो आपको फीमेल सेलेक्ट करना है। तो मैं जेंट्स के हिसाब से ही यह मेल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे नेक्स्ट का बटन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक नया जीमेल बनाना होगा। चलिए मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर Gmail account बनाकर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना यूज़र नेम डाल दिया है। इसके बाद नीचे से नेक्स्ट आपको करना है। फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक अपना स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड चूज़ कर लेना है, जो भी आप चाहो आपको यह पासवर्ड। तो दोस्तों मैंने एग्जांपल के तौर पर यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है। इसी तरह से आपको भी अपना पासवर्ड एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेना है। इसके बाद दोस्तों नीचे से नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से आपका Gmail account क्रिएट हो चुका है। इसके बाद नीचे से ऊपर की साइड स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आएगा यस I am इन, तो इसको आपको यहाँ से डन कर देना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे आएगा नेक्स्ट, तो नेक्स्ट को भी आपको यहाँ से कर देना है नेक्स्ट। तो फिर आपको दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी एंड टर्म्स, तो इसको ऊपर की साइड स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर नीचे आएगा एग्री का ऑप्शन, तो आपको एग्री पर भी क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपका एक Gmail account क्रिएट हो चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको अपनी डीपी पर फिर से टैप करना है, फिर आपको यहाँ से इसी तीर के निशान पर फिर से क्लिक करना है और आप अपना Gmail account यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा Gmail account कौन सा मैंने क्रिएट किया है। तो दोस्तों यहाँ पर अभी मेरा शो नहीं हुआ है, तो हो चुका है दोस्तों मेरा शो नीचे की साइड यहाँ पर शो हो चुका है मेरा ये जो न्यू Gmail account है। इस तरह से आप अपना एक Gmail account यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैं सेलेक्ट कर देता हूँ तो मेरा यह जीमेल यहाँ पर ओपन हो चुका है। आप देख पा रहे होंगे राइट साइड कॉर्नर में मेरी यहाँ पर डीपी आ रही थी, वो डीपी यहाँ से अब गायब हो चुकी है। तो मेरा दूसरा अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।